नमस्कार दोस्तों, जै माता दी, स्वागत थे आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, भगवान विश्णुजी और धन की देवी माता लक्ष्मी की क्रिपासे 5 एप्रिल शुक्रवार को पाप मोचनी एकादशी के दिन बना दिव्य दुरलब महाशुब सयोग सरवार्थ सिधी, अमृत सिधी योग, महालक्ष्मी योग 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोडपती माला माल जी हाँ दोस्तों, अब भगवान विश्णुजी और माता लक्ष्मी की क्रिपास से 12 राशियों में से 6 राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है और ये राशी वाले एकादशी के दिन धन से माला माल होने वाले हैं ये छे राशियां करोडपती बनने वाली हैं इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते अब करोडपती बनने से माला माल बनने से जी हां दोस्तों आपको बता दे हिंदू शास्त्रों के अनुसार हर वरत का अपना महत्व और लाब होता है। ऐसा माना जाता है कि वरत रखने से भगवान का देव्य आशिरवाद मिलता है और भगतों पर सुख और सम्रधी की वर्षा होती है। सभी वरतों में एकादशी वरत का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। हर वर्ष 24 एकादशियां होती है। एप्रिल की महीने में पढ़ने वाली पहली एकादशी को पाप मोचनी एकादशी कहते हैं। पाप मुचनी एकादशी चैत्र माहा की कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथी को मनाई जाती है। इस बार पांच एप्रिल को पाप मुचनी एकादशी पड़ रही है। इस दिन भगवान विश्नु की पूजा की जाती है और उन्हें समर्पित व्रत रखा जाता है। इस व्रत को करने से सभी पापों से मुक्ती मिलती है और सभी मनोकामनाई पूरी होती है। दोस्तों आपको बता दे सनाथिन दरम में एकादशी तिथी का विशेश महत्व है। इस दिन जगत के पालनहार भगवान विश्नु संग धन की देवी मालक्ष्मी की पूजा की जाती है। साथी उनके निमित व्रत भी रखा जाता है। दार्मिक मत है एकादशी व्रत करने से व्यक्ती द्वारा जन्मांतर में किये सभी पाप कष्ट कट जाते हैं। इस साल 5 एप्रिल को पाप मोचनी एकादशी है। ये पर्व हर वर्ष चैत्र माह के कृष्ट पक्ष की एकादशी तिथी पर मनाया जाता है। जोतिश्यों की माने तो पाप मोचनी एकादशी पर कही शुब सयोग बन रहे हैं। इन योग में भगवान विश्णु की पूजा करने से सादक की सभी मनो कामनाय पूर्ण होती है। साथी एकादशी तिथी पर रुद्रा अभिशेख हेतु दुरलब सयोग बन रहा है। इस योग में भगवान शिव का रुद्रा अभिशेख करने से घर में सुख और समृधी आती है। आपको हम बता दें कि चैत्र मा की कृष्ण बक्ष की एकादशी तिथी चार एपरिल को शाम चार बज कर 14 मिनिट पर शुरू होगी और 5 एपरिल को दुपहर एक बज कर 28 मिनिट पर समाप्त होगी। सादक 6 एपरिल को सुबह 8 बज कर 37 मिनिट तक पारन कर सकते हैं। जोतिश्यों की माने तो पापमोचनी एकादशी तिथी पर सुबह 9 बज कर 56 मिनिट तक साध्य योग का निर्मान हो रहा है। इसके पस्चात शुब योग का निर्मान हो रहा है। जोतिश दोनों योग को शुब मानते हैं। इन योग में पूजा पाठ करनी से शुब फल प्राप्त होता है। शुब पुरान में निहित है कि देवों के देव महादेव के कैलाश परवत पर विराजमान रहने के कारण शुब जी का रुद्र अभिशेक करना परम फल दाई होता है। पाप मोचनी एकादशी के दिन भगवान शिव दुपहर एक बच कर 28 मिनिट तक कैलाश पर विराजमान रहेंगे। इस दोरान सादक भगवान शिव का रुद्र अभिशेक कर सकते हैं। इस योग में भगवान शिव का अभिशेक करने से घर में सुख, शान्ती और समर्धी आती है। इस दोरान से माला माल होने वाले हैं और अब करोडपती बनने से इने कोई नहीं रोक सकता। इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते हैं। भगवान विश्णु और माता की लक्ष्मी की कृपा इन पर हो गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वे भागिशाली राशियां कौन-कौन सी हैं। दोस्तों आजकल की दुनिया में मनिश्य के लिए पैसा बहुती जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनिश्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है। यदि किसी भी कार्य की शुरुवात की जाती है तो उसमें धन की आवश्यक्ता जरूर पढ़ती है। बिना धन के कोई भी कार्य संपन हो ही नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो। वो अपना जीवन सुक वैभव के साथ व्यतीत करना चाता है जिसके लिए वो दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है जिसे वो बहुत सरा धन अरजित कर सके। परन्तु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनिश्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वे सोच भी पड़ जाता है। इतनी मेनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मनिश्य को मेनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनिश्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती और यदि किस्मत साथ दे तो मनिश्य अपनी कम मेनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है हिंदु धरम में ग्रह नक्षत्रों और राश्यों को बहुत जादा महत्व दिया जाता है यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को इसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राश्यों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरी विश्णू और मा लक्ष्मी के आशिरवात से चमकने वाली है और इन राशी वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुवात होने वाली है जिहां दोस्तों इन खुश नसीब और भागिशाली राश्यों में से बात करी तो पहली राशी की तो पहली राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दे कि मा लक्ष्मी और भगवान विश्णू जी आपके उपर बहुत महरबान हो रहे हैं और इनके आशिरवात से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं भगवान विश्णू और मा लक्ष्मी की कृपाजिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से ही आपको जो भी कार्य आप सफलता प्राप्त करनी चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कर्जों से मुक्ती पाने में काम्याब भी रहेंगे आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी प्यापार में अचानक धनलाब होगा और सुख शान्ती का बातावरन आपके घर में बना हुआ रहेगा साथी साथ मक्कर राशी वालों आपके ऊपर भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा सदेव बनी रहेगी हालांकि इस राशी के लोग अपने उग्र सभाव पर थोड़ा सयम रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों इस लिस्ट में अगली राशी की बात करें तो अगली राशी है मेश राशी जिहां दोस्तों मेश राशी वालों को बता दे कि इस समय शुब मासयोंग से मालक्ष्मी और भगवान विश्नु की करिपा से आपको अब लाबदायक समय देखने को मिल सकता है आपके लिए इस समय में अब लाबदायक सितिया बनी हुई है आपके लिए धनलाब के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपको अपने भविश्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है उन पर अमल करें सफलता आपके हाथ लगेगी साथी साथ अब आपको कही बड़े फायदे देखने को मिलेंगे व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उनती मिलेगी और उच अधिकारों का पुरा सयोग प प्रतिष्टा में व्रिदी होगी साथी साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा माता पिता का आशिरवाद आपको बड़ी उन्चायों पर लेकर जाएगा इन राशी वालों को मा लक्ष्मी और भगवान विश्णुजी के आश समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो खुशनसीब और भागिशाली राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दे भगवान विश्णु और मालक्ष्मी के आशिरवाद से अब इस समय कुश्यों की सौगार लेकर आया ह जी हां दोस्तों और ये आपके लिए बहुती लाबदायक समय सिद्ध होगा जी हां दोस्तों परिवार में सुख शान्ती आएगी आपके रुके हुए समस्तिकार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे जीवन साती से प्रेम बढ़ेगा संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशकबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन रहेगा भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की अपार कृपाद रिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में खुश्यों का वातावरन रहेगा परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में सुख शान्ती का वातावरन रहेगा साथी साथ चो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा देखने को मिलेगा नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से सम्मेंद को ही बहुत बड़ी खुशकबरी प्राप्त हो सकती है भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की ग्रिपा से समय आपके लिए क अधियतिक रिपा आपके उपर बन रही है मीन राशी वालों भगवान श्री हरी विश्णू और मालक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कारे शुरू करेंगे या नया कोई बिजनेस शुरू करेंगे आपको उसमें अविश्य ही बड़ी सपलता प्राप्त होगी आपके साथ आप समाजिक रूप से अपनी अलग पैचान बनाने में काम्याब होंगे साथी साथ चात्रों के लिए शिक्षा के शेत्र में प्रगती के योग बन रहे हैं परिवार का पुरा सयोग मिलेगा दामपत्य जीवन सुख में रहेगा जी हाँ दोस्तों कहना गलत नहीं होगा मीन राशी वालों अब आपको वे सभी खुश्यां प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी बड़ी सकलताएं प्राप्त ह होने वाली है दोस्तों अब बात करते हैं अगली खुश्नसीब और भागिशाली राशी की तो हो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वाले लोगों को बता दे कि भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके लिए बहुत ही शुब महासयूंग का निर्मान हो रह है इन राशी के लोगों के कार्य और विचारों में एकाग्रता और शान्ती रहेगी आप लगादार सफलता की नई-नई कीर्दिमान सापित करते हुए अपनी अलग पैचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे आप अपने मैनज से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य स दोस्तों आपको बता दे आपको धनलाव प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं व्यवसाय में भारी धनलाव आपको प्राप्त होगा आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेगी भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से कुम्ब राशी वालों समय आपके लिए बेहत अनुकूल है इस समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपकी आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी और घर परिवार मे खुशियां आएंगी बात करें अगली खुशनसीब और भागिशाली राशी की तो हो है तुला राशी जी हां दोस्तों तुला राशी वाले लोगों को बता दे आपके उपर भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की अपार कृपाद विश्टी बन रही है जिसकी वज़े से आपको अत्यांत भारी धन लाब प्राप्ती होने की संभावना है साथी साथ इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यावसाय में वृदी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उनको पधमी तरकी मिलेगी और साथी साथ वेतन वृदी के भी योग है जो लोग विदेश में नौकरी करना चाते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाते हैं तो आपको इस समय सफलता अविश्य ही प्राप्त होगी जी हां दोस्तों इस राशी के लोगों की आये में व्रिदी होगी जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ति का भी सुख अविश्य ही प्राप्त होने वाला है साथी साथ आपका प्रेम जीवन, दामपत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुश में और आनंद पूर्वक रहने वाला है दोस्तों बता दे भगवान, विश्णों और मालक्ष्मी के आशीरवात से तुला राशी वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में हैं जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य आपका अविश्य ही सफल होगा इस समय का आप भरपूर लाव उठाएं और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें दोस्तों बात करते हैं अगली खुश नसीब और भागेशाली राशी की तो वो है विशव राशी प्रिशव राशी वालों को बता दे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है आपके लिए बहुत अच्छा समय लेकर आने वाली है आपके मानसमान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी जिसकी वज़े से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी जियां दोस्तों आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वो भी अवसर आपको प्राप्त होगा जिसकी वज़े से ही आपकी जो भी कारे करेंगे वे सफल होते चले जाएंगे आयके साधनों में व्रिदी होगी साथी साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी आपकी अविश्य सफल होगी विश्यव राशी वाले लोगों को धनलाब के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं यूं कहें कि धनलाब प्राप्ती भी आपके लिए धनलाब प्राप्ती के अनेक योग बन रहे हैं स्वयम मालक्ष्मी और भगवान विश्णुजी के आशीरवात से इस समय आपके लिए अनुकूल है आप लोगों को बता दे आपके परिवार में कुश्णमा माहोल रहेगा साथी साथ कारोबार में व्रिधी होगी सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है जिससे आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी दोस्तों बात करते हैं अगली कुश्णसीब और भागेशाली राशी की तो हो है व्रिष्चक राशी रिष्चक राशी वाले लोगों को बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं आपके द्वारा की गई मैनत का आपको अविश्य ही फाइदा प्राप्त होगा आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कारे सफलता पूर्वक पूरे होंगे दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा साथी साथ इस राशी के व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सयोग भी प्राप्त होने वाला है आपकी मदुरवानी की वज़े से आपकी सवी अटके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की अपार कृपा आपके उपर बन रही है जिसकी वज़े से आपकी धन सम्मेंजित सभी परिस्तित्या दूर होंगी जो भी आपके रुके कार्य है वे अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे विश्चिक राशी वालो मालक्ष्मी और भगवान विश्नु जी के आशिरवात से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अविश्य ही सफलता प्राप्त होगी समय आपके लिए अनुकूल है समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों ये थी वो खुशनसीब और भागेशारी राशिया जिसको भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अब वो बहुत बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त होने वाली है यूँ कहें कि ये राशिवाले माला माल होने वाले हैं इनको अनेक प्रकार के लाब, दनलाब और बड़ी बड़ी सफलताएं भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अविश्य ही प्राप्त होने वाली हैं जिसे इन राशिवालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों भगवान विश्णू और मालक्ष्मी का अशिर्वार आपको प्राप्त हो सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जै श्री विश्णू अविश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद